नमस्कार आप सुन रहे हैं दबॉलीवूट रेडियो और मैं हूँ आपके साथ अनुपाकाश फर्मा दोस्तों ये किस्सा राजकपूर और दिलीब कुमार की दोस्ती का है जब राजकपूर ने दिलीब कुमार की दोस्ती एक लड़की से करवाने की नाकाम कोशिश की थी बॉलीवूट के ट्रेजडी किंग दिलीब कुमार और शोमैन राजकपूर की दोस्ती फिल्म इंडिश्टी से नहीं बलकी उससे कहीं पहले से है दोनों बिटिश इंडिया के पेशावर में जन्मे और साथ पढ़े थी दिलीब सहाब और राजकपूर का सुभाव एक दूसरे से बिलकुल अलग था फिर भी दोनों की दोस्ती बहुत कहरी थी राजकपूर फिल्मों में आने से पहले ही लोगों को अपनी और आकरशित करने की काबिलियत रखते थे और उनके इसी सुभाव की वज़े से लड़कियों के साथ भी उनकी दोस्ती आराम से हो जाती थी कॉलेज में राजकपूर ने एक बार दिलीब कुमार की भी दोस्ती एक लड़की से करवाने की की थी तब क्या हुआ था और उसपल का मज़िदार किसा आज के इस पौटकास्ट में हम आपको सुनाएंगे दिलीब कुमार शुरू से ही शर्मीले सुभाव के थे वो लड़कियों से कम बात करते थे जबकि राजकपूर किसी भी लड़की से आराम से बात कर लेते और उनकी दोस्ती कई लड़कियों से थी जब भी राजकपूर और दिलीप साथ होते और कोई लड़की पास आ जाती तो दिलीप सहब शर्माने लगते वो सोचते थे कि कब ये लड़की यहां से जाएगी एक बार तांगे की सवारी के दोरान राजकपूर ने पेरिस की दो लड़कियों को लिफ्ट आफर कर दी तब दिलीप कुमार ने उनके बैठने की जगे बनाई पर राजकपूर खिसके तक नहीं एक लड़की दिलीप सहाब के पास आकर बैठ गई और दूसरी राजकपूर के बगल में रास्ते भर राजकपूर ने उस लड़की से ऐसे बाते की जैसे वो एक दूसरे को कई सालों से जानते हूँ वहीं पास बैठे दिलीप सहाब थोड़ा असहज हुए जा रहे थे उन्हें ऐसी हरकत में ऐसी हालत में देखकर राजकपूर ने धीरे धीरे बाते करना शुरू कर दिया कुछ समय के बाद जब वो दोनों उतर गई तब दिलीप सहाब ने जान में जान ली और अब उनके जज़क दूर करने के लिए राजकपूर ने एक लड़की की दोस्ती कॉलेज में दिलीप कुमार से करवाने की कोशिश शुरू कर दी राजकपूर ने दिलीप कुमार के पास जाकर एक लड़की की और इशारा करते हुए कहा कि वो लड़की उनसे दोस्ती करना चाहती है तब उनके पास कई लड़के लड़कियां नहाँ पर खड़ी थी दिलीब कुमार शर्मा रहे थे लेकिन राजकपूर ने उनको उनसे बात करने का अग्रह करना नहीं छोड़ा राजकपूर ने दिलीब कुमार की बात करने का एक महाल बनाया सारा बंदोबस्त कर दिया मगर जब तक दिलीब सहाब उससे बात करने जाते तब तक वो लड़की वहाँ से चली जाती है और इस तरीके से ये किस्सा यहीं पर अधूरा रह जाता है यानि कि कॉलिज की जमाने में राजकपूर और दिलीब कुमार की दोस्ती का वो किस्सा जिसमें एक लड़की से दोस्ती करवाने की नाकाम कोशिश राजकपूर ने दिलीब सहाब के लिए की थी सुनते रहे दबॉलीवट रेडियो सुनता है सारा इंडिया